दोस्तों, आज मैं शेयर करूंगी एक ऐसे पौधे के बारे में जो आपके घर को धन धान्य से भर देगा। दोस्तों, इस पर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई हुई है और वो वीडियो आप लोगों ने काफ़ी पसंद की है। आज मैं फिर उस वीडियो के कुछ और उपाय आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ और उसके विभिन्न प्रकार के रूप में बताने वाली हूँ कि किस किस कलर में वो पौधा फूल देता है। उसको लगाने से घर में धन धान्य से आपका घर भर जाएगा, माँ लक्ष्मी प्रसन्न होगी। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, भोलेनाथ की कृपा आप सभी बनी रहे। दोस्तों, मैं वीना गौतम, एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर, आप सभी का मेरे चैनल changeyourfortune में स्वागत है। अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलते रहे। तो चलिए चलते हैं उस पौधे की तरफ जो आज मैं उसके उपाय आप लोगों से शेयर करने वाली। बहुत ही चमत्कारी पौधा है। इस पौधे को आप घर के अंदर तो नहीं, हाँ बालकनी में आप इसको लगा सकते हैं, छत पर लगा सकते हैं। दोस्तों, एक बात और बता दूं, kaner ka phool को कभी घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए, उसको बालकनी में लगाएं या छत पर लगाएं। तो आइए मैं बताती हूँ kaner ka phoolkeupay और उसके लाभ। ज्योतिष शास्त्र में कनेर को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। माँ लक्ष्मी को कनेर के फूल अर्पित किए जाते हैं। माँ लक्ष्मी के कनेर का पेड़ और फूल दोनों प्रिय होते हैं, इसलिए अपने घर में कनेर के पेड़ ज़रूर लगाएं। ऐसा करने से आपको माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। भगवान विष्णु को आप कनेर के फूल चढ़ा सकते हैं। कनेर के पीले फूल भगवान विष्णु को अति प्रिय हैं। पीले फूलों वाले कनेर पर भगवान विष्णु का वास होता है, इसलिए उन्हें पीले फूल अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को भगवान विष्णु की कृपा बनी रहती है। kaner ka phool को अगर आप जिस तरह से कनेर का पेड़ हमेशा फूलों से भरा रहता है, वैसे घर में धन धान्य की कमी कभी नहीं रहती है। अगर कनेर के फूल को आप घर के बालकनी में लगाते हैं। कनेर का पेड़ मन का शांत रखता है, साथ ही घर का वातावरण भी बहुत सकारात्मक और शांत रहता है। माँ लक्ष्मी को कनेर के फूल अर्पित करने से घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहती है। kanerka phoolkeupay घर के अंदर ना लगाएं कनेर का पौधा। इस बात का खास ख्याल रखें, कनेर का फूल अपने घर के अंदर ना लगाएं। आप चाहें तो अपने घर के गार्डन में इसे लगा सकते हैं। यदि आपका कोई शत्रु आपको परेशान कर रहा है तो गुरुवार के दिन सूर्योदय से पहले लाल कनेर की जाली तोड़ें और उसके सात टुकड़े लेकर उन्हें कपूर के साथ जला दें। कनेर के उपाय, मंगल दोष से मुक्ति पाने के लिए आप ये उपाय कर सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति पर मंगल दोष है तो रोजाना कनेर के पौधे की जड़ में जल चढ़ाएं। ऐसा करने से कुंडली में मौजूद मंगल दोष से मुक्ति मिलती है। कनेर का पौधा शुभ प्रभाव देता है। इसे घर में पश्चिम या नेतृत्व कोण में लगाना उत्तम रहता है। कनेर के तीन तरह की प्रजातियां होती हैं, एक सफ़ेद कनेर, दूसरी लाल कनेर और तीसरा पीला कनेर। कनेर के पौधे को देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। देवी लक्ष्मी को सफ़ेद कनेर के फूल चढ़ाए जाते हैं।
दोस्तों, कनेर फूल को ज्योतिष शास्त्र और वास्तु दोनों में ही बहुत लाभकारी बताया गया है। इस फूल का प्रयोग ग्रह दोष से मुक्ति पाने के लिए भी किया जाता है। कनेर फूल के आसान उपाय जिन्हें आजमाने से आपकी तरक्की में आ रही बाधाएँ दूर होंगी। घर में अगर आपके आर्थिक तंगी है तो वो दूर होगी। kaner ka phool देखने में जितना सुंदर है, उतने ही इसके फ़ायदे ज्योतिष वास्तु में बताए गए हैं। ज्योतिष शास्त्र में भी kaner ka phool बहुत शुभ माना गया है। यह फूल आपको तीन रंगों में देखने को मिलेगा। इसे घर में लगाने के कई फ़ायदे होते हैं। कहते हैं कि इसे घर में लगाने से धन समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, एक बात और बता दूं, कनेर के फूल को कभी घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए, उसको बालकनी में लगाएं या छत पर लगाएं। तो आइए मैं बताती हूँ kanerkephoolkeupay और उसके लाभ। ज्योतिष शास्त्र में कनेर को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। माँ लक्ष्मी को कनेर के फूल अर्पित किए जाते हैं। माँ लक्ष्मी के कनेर का पेड़ और फूल दोनों प्रिय होते हैं, इसलिए अपने घर में कनेर के पेड़ ज़रूर लगाएं। ऐसा करने से आपको माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। भगवान विष्णु को आप कनेर के फूल चढ़ा सकते हैं। कनेर के पीले फूल भगवान विष्णु को अति प्रिय हैं। पीले फूलों वाले कनेर पर भगवान विष्णु का वास होता है, इसलिए उन्हें पीले फूल अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को भगवान विष्णु की कृपा बनी रहती है। kaner ka phool को अगर आप जिस तरह से कनेर का पेड़ हमेशा फूलों से भरा रहता है, वैसे घर में धन धान्य की कमी कभी नहीं रहती है। अगर कनेर के फूल को आप घर के बालकनी में लगाते हैं, कनेर का पेड़ मन का शांत रखता है, साथ ही घर का वातावरण भी बहुत सकारात्मक और शांत रहता है। माँ लक्ष्मी को कनेर के फूल अर्पित करने से घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहती है। kanerka phoolkeupay घर के अंदर न लगाएं कनेर का पौधा। इस बात का खास ख्याल रखें, कनेर का फूल अपने घर के अंदर न लगाएं। आप चाहें तो अपने घर के गार्डन में इसे लगा सकते हैं। यदि आपका कोई शत्रु आपको परेशान कर रहा है तो गुरुवार के दिन सूर्योदय से पहले लाल कनेर की जाली तोड़ें और उसके सात टुकड़े लेकर उन्हें कपूर के साथ जला दें। कनेर के उपाय मंगल दोष से मुक्ति पाने के लिए आप ये उपाय कर सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति पर मंगल दोष है तो रोजाना कनेर के पौधे की जड़ में जल चढ़ाएं। ऐसा करने से कुंडली में मौजूद मंगल दोष से मुक्ति मिलती है। कनेर का पौधा शुभ प्रभाव देता है। इसे घर में पश्चिम या नेतृत्व कोण में लगाना उत्तम रहता है। कनेर के तीन तरह की प्रजातियां होती हैं, एक सफ़ेद कनेर, दूसरी लाल कनेर और तीसरा पीला कनेर। कनेर के पौधे को देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। देवी लक्ष्मी को सफ़ेद कनेर के फूल चढ़ाए जाते हैं। सफ़ेद दोस्तों, देवी लक्ष्मी को सफ़ेद कनेर के फूल चढ़ाए जाते हैं। सफ़ेद फूलों वाले कनेर का पेड़ माँ लक्ष्मी को प्रिय है। कनेर के पीले रंग के फूल भगवान विष्णु को प्रिय होते हैं। पीले फूलों वाले कनेर के पेड़ पर साक्षात विष्णु बसते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार कनेर का पौधा सकारात्मक ऊर्जा का निर्माण करके शुभ करता माना गया है। कहते हैं जिस तरह कनेर का पेड़ पूरे साल फूलों से भरा रहता है, उसी प्रकार इसे घर में लगाए जाने से पूरे साल घर में धन का आगमन रहता है।
kanerkapoudha मन को शांत रखता है और वातावरण में सकारात्मकता लाता है। सफ़ेद कनेर के फूलों को माँ लक्ष्मी की पूजा में रखा जाए तो माता प्रसन्न होकर जातक के घर ठहर जाती है। कनेर के पीले फूलों से भगवान श्री हरि की पूजा करने पर पारिवारिक खुशहाली आती है, धन संपत्ति बढ़ती है और मांगलिक काम में रुकावटें नहीं आती है। कनेर की पत्तियां, फूल और छाल के कई औषधीय गुण होते हैं। इसके प्रयोग में घाव भरे जाते हैं। सिर दर्द, दंत पीड़ा और फोड़े फुंसियों में भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। kanerkapoudha गार्डन की सुंदरता बढ़ाने के लिए भी लगाया जाता है। ध्यान रखें कि इस पौधे को कभी घर में नहीं लगाया जाता है। इसको हमेशा बालकनी या छत पर लगाएं या अपने गार्डन में लगाएं। kanerkapoudha घर में बालकनी या घर के लॉन में लगा सकते हैं। दोस्तों, मैं बार बार बता रही हूँ, इसको घर के अंदर कभी भी नहीं लगाना चाहिए। इसको बालकनी में लगाइए या घर की छत पर या गार्डन में लगा सकते हैं। वास्तु के अनुसार kanerkapoudha उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में लगाना शुभ माना जाता है। आपको धन प्राप्ति के लिए kanerkapoudha घर में लगाना चाहिए। हर शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की पूजा करने और सफ़ेद kaner ka phool चढ़ाने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। ऐसा करने से आय में वृद्धि होती है। सुख सौभाग्य की प्राप्ति के लिए पीले kanerkapoudha घर में लगाना चाहिए। घर में लगाने से मेरा मतलब है बालकनी में या छत के ऊपर या अपने गार्डन में, घर के अंदर बिल्कुल भी ना लगाएं। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.